हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Exam Tricky में। मैं सुमन आज आपसे बात करूंगा कुछ महत्वपूर्ण खबरों पर। दोस्तों, सीबीएसई बोर्ड ने टेंथ और ट्वेल्थ का जो रिजल्ट था वह 15 जुलाई तक घोषित करने के निर्देश दे दिए हैं। और साथ ही साथ देख लीजिए किस प्रकार से सीबीएसई बोर्ड करेगा कॉपियों का मूल्यांकन। जितनी भी परीक्षा निरस्त हुई थी उस उनमें किस प्रकार से होगा कॉपियों का मूल्यांकन, किस प्रकार तैयार किया जाएगा आपका रिजल्ट, इससे छात्रों को कोई फायदा होगा या नहीं होगा, इसमें मैं चर्चा करूंगा आज दोस्तों। और दूसरी खबर मैं आपको बता रहा हूं कि यूपी बोर्ड टेंथ और ट्वेल्थ का परिणाम आज आ जाएगा। 12 बजे के बाद संभवतः आप अपने परिणाम को देख सकेंगे और यह परिणाम लखनऊ से निर्देशित किया जाएगा। साथ ही साथ परीक्षा निरस्त करने के लिए दायर याचिका खारिज। दोस्तों, लखनऊ विश्वविद्यालय परीक्षा निरस्त करने के लिए जो भी छात्रों ने याचिका दायर की थी उसको खारिज कर दिया गया है। और चीनी मोबाइल कंपनी जितनी भी है उन्होंने मेड इन इंडिया का राग गाना स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों, चीनी मोबाइल कंपनी जितनी भी है मेड इन इंडिया का राग गाना स्टार्ट कर दिया। इन सब खबरों में मैं चर्चा करूंगा। इससे पहले मैं बता दूं, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। देखते हैं सबसे पहले टेंथ और ट्वेल्थ का परिणाम 15 जुलाई तक आएंगे। दोस्तों, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड टेंथ और ट्वेल्थ का परिणाम परीक्षा नहीं करवाएगा। अब उन परीक्षाओं की जगह छात्रों का आंतरिक मूल्यांकन होगा। इसके नतीजे 15 जुलाई को आएंगे। केंद्रीय शिक्षा बोर्ड ने शुक्रवार को उच्चतम न्यायालय में सुनवाई के दौरान यह जानकारी दी है दोस्तों कि कोर्ट ने सीबीएसई का यह आग्रह स्वीकार कर याचिकाओं का निस्तारण कर दिया है। इसमें जुलाई में ली जाने वाली परीक्षाओं को रद्द करने की मांग की गई थी। जस्टिस ए एम खानविलकर की पीठ ने अन्य हाईकोर्ट में निलंबित याचिकाओं का निपटारा कर दिया। अब देख लीजिए, दसवीं की परीक्षा नहीं होगी। बोर्ड ने कहा है कि दस कक्षा दस के लिए परीक्षा नहीं होगी। आंतरिक मूल्यांकन योजना के तहत उनका रिजल्ट बनाया जाएगा। अब किस प्रकार से रिजल्ट बनाएगा इस पर मैं चर्चा करूंगा। और देख लीजिए, बारहवीं के लिए वैकल्पिक कक्षा बारह के बोर्ड में के बारे में बोर्ड ने फैसला लिया है कि जिन छात्रों ने सभी परीक्षाएं दे दी हैं उनका रिजल्ट परीक्षा के आधार पर तय किया जाएगा। अब किस प्रकार से तय किया जाएगा इस पर मैं चर्चा कर रहा हूं अभी। देख लीजिए, सीबीएसई छात्रों से जुड़े सवाल हैं, जितने भी सवाल आपके मन में थे उससे जितने भी सवाल जुड़े हुए हैं उनको देख लीजिए। सीबीएसई परीक्षाओं को रद्द करने का मूल्यांकन कैसे होगा? दोस्तों, परीक्षा रद्द करने के बाद आप लोगों का मूल्यांकन कैसे किया जाएगा? जिन छात्रों ने तीन से अधिक विषयों की परीक्षा दी है उन्हें बेस्ट तीन विषयों के औसतन अंक उन विषयों में दिए जाएंगे जिनकी परीक्षाएं बाकी हैं। मतलब जिनमें आप लोगों ने अगर परीक्षा दे दी हैं तो जो आपके तीन विषय जिसमें सबसे ज़्यादा आपके अंक हैं उसके औसतन अंक आपको दिए जाएंगे। जिन्होंने तीन परीक्षाओं तीन विषयों की परीक्षा दी है, जिन विषयों में सबसे अधिक अंक मिले हैं उन्हें औसतन अंक बच्चों को दिए जाएंगे। इसमें देख लीजिए आगे, तीन से कम विषयों की परीक्षा देने वाले छात्र का क्या होगा? अब तीन से जिन जिन्होंने कम विषयों में परीक्षा दी उनका क्या होगा? बारहवीं कक्षा के बहुत कम खास तौर पर से दिल्ली के छात्र जिन्होंने एक से दो विषयों में परीक्षा दी है, उनके नतीजे परीक्षाओं में प्रदर्शन और आंतरिक परियोजना मूल्यांकन के प्रदर्शन के आधार पर घोषित किए जाएँगे। साथ ही साथ देख लीजिए, प्रदर्शन सुधारने का विकल्प होगा। बारहवीं के छात्र वैकल्पिक परीक्षा दे सकेंगे और ऐसे परीक्षा ऐसे छात्रों को परीक्षाओं में उनका प्रदर्शन अंतिम अंकों के तौर पर माना जाएगा। क्या दसवीं और बारहवीं के पास इम्प्रूवमेंट एग्जाम का विकल्प होगा? नहीं दोस्तों, दसवीं के पास में बोर्ड जो रिजल्ट जारी करेगा उसे ही फाइनल माना जाएगा। जितने भी आपके मन में सवाल उठ रहे थे सारे सवालों के जवाब यहाँ पर हैं। उन छात्रों के बारे में क्या जिन्होंने सभी परीक्षा पत्रों को पूरा किया है, दसवीं और बारहवीं के छात्रों ने जिन्होंने सभी परीक्षा पत्रों को पूरा कर दिया है, उनके परिणाम परीक्षाओं के प्रदर्शन पर घोषित कर दिए जाएँगे। जिस प्रकार से आपने परिणाम जो आपने सारे अगर पेपर दिए हैं तो जो आपने प्रदर्शन किया है उसी के आधार पर आपका परिणाम घोषित किया जाएगा। इससे छात्रों का फायदा है या नहीं? वैसे छात्र जो बारहवीं के बाद प्रवेश परीक्षाओं की तैयारी कर रहे थे और जिनका दो तीन विषय में अच्छा प्रदर्शन रहा है, उन्हें बचे हुए विषयों में अच्छे नंबर मिले जाएँगे। ये भी इसे छात्रों का फायदा ही है। और जिनके दो या तीन विषयों में बेहतर अंक नहीं आए हैं और बाकी पेपर देकर फाइनल स्कोर सुधार लेंगे, दोस्तों इनके लिए ये मान के चलिए एक घाटे का सौदा है, क्योंकि जो तीन अंक आपके बेस्ट होंगे, जो तीन आपके बेस्ट परीक्षाओं के जो रिजल्ट होंगे उन्हीं के मूल्यांकन के आधार पर आपका किया जाएगा फैसला। तो अब देख लीजिए इन चार फार्मूलों से होगा मूल्यांकन। अब किन चार फार्मूलों से मूल्यांकन होगा? दसवीं और बारहवीं के जिन छात्रों ने पूरे विषयों में परीक्षा दी है उनका मूल्यांकन परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। और दूसरा क्या है? दूसरा फार्मूला यह है कि बेस्ट तीन परीक्षाओं के प्रदर्शन के औसत के आधार पर मूल्यांकन होगा। तीसरा क्या है? बेस्ट दो विषयों के प्रदर्शन के औसत के आधार पर मूल्यांकन होगा। अगर आपने दो विषयों में परीक्षा दी है तो वो भी उसके औसतन अंक पर मूल्यांकन होगा। जिस भी बोर्ड परीक्षाओं में ने सिर्फ तीन विषयों की परीक्षा दी है उस पर सीबीएसई यह फार्मूला ले फार्मूला अपनाएगा। अब देख लेते हैं इसके बाद चौथा फार्मूला क्या है। दिल्ली में दंगा प्रभावित क्षेत्रों में परीक्षार्थियों का आंतरिक परीक्षा के आधार पर मूल्यांकन सीबीएसई की मूल्यांकन नीति के तहत चौथा फार्मूला उन परीक्षार्थियों पर लागू होगा जिन्होंने एक से दो विषयों में ही परीक्षा दी है। अब हम बात करते हैं यूपी बोर्ड की। दोस्तों यूपी बोर्ड का रिजल्ट आज आपको संभवतः 12 बजे के बाद घोषित हो जाएगा और ऐसा हो रहा है यूपी बोर्ड दोस्तों निन्यानवे साल के इतिहास में दूसरी बार ऐसा हो रहा है। इससे पहले 2007 में ऐसा हुआ था कि प्रयागराज नहीं बल्कि लखनऊ से आपका परिणाम जारी हुआ था। दोस्तों आज 2020 में लखनऊ से ही आपका परिणाम जारी होगा। आप अपना रिजल्ट 12 के बाद देख सकते हैं। देख लीजिए यहाँ पर हाई स्कूल व इंटर रिजल्ट आप लाइव हिंदुस्तान पर भी देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि रिजल्ट जारी होने के मोबाइल में अलर्ट आ जाए तो दोस्तों हिंदुस्तान ने बहुत अच्छा वो किया है, अपना नाम पता सब डाल दीजिए, उसके बाद में आपका रिजल्ट जैसे ही होगा वो आपको बता देगा। देखते हैं आ, जिस प्रकार से भारत में चीनी जितनी भी चीज़ें हैं उनको देखकर जितने भी अभ्यर्थी हैं और जितने भी लोग हैं वो चीनी चीज़ों का बहिष्कार कर रहे हैं, तो उसमें चीनी मोबाइल कंपनियां क्या कर रही हैं, वो भी मेड इन इंडिया का राग गाने लगी हैं। देख लीजिए पहले जो कंपनियां मेड इन चाइना का रुतबा दिखाकर भारत में कारोबार कर रही थी, जितनी भी कंपनियां थी मेड इन चाइना का रुतबा दिखा रही थी, जैसे शाओमी थी एक, काफ़ी सारी कंपनियां थी वो भारत में काफ़ी रुतबा दिखा रही थी और काम कर रही थी। तो उसमें क्या है, चीनी उत्पादों के विरोध में शुरू हुए माहौल में अब चीनी कंपनियों ने मेड इन इंडिया का राग गाना शुरू कर दिया। जितने भी उनके जितने भी स्टोर्सेज थे उन पर सब मेड इन इंडिया लिखना स्टार्ट कर दिया है। अब बैनर पे भी उसका जितने भी फैसला थे, जितने भी बैनर थे उनके सब पे मेड इन इंडिया। पहले जो कंपनियां चाइना का रुतबा दिखा रही थी वो अब मेड इन इंडिया का दावा कर रही हैं। अब ट्वीट ने ट्वीट में से भारतीयों को, जितने भी भारतीय नाराज हैं उसको भारतीयों को दे रहे हैं रोजगार। ट्वीट से जो बताया गया उसमें कहना है कि भारतीयों को दे रहा है रोजगार। चीनी विरोध में के कारण कारोबार पर पड़ रहे असर से परेशान चीनी कंपनियों के हालात हल में हलचल है। कंपनियों में दोस्तों हलचल है क्योंकि काफ़ी सारे जो लोग हैं वो चीनी चीनी कंपनियों का विरोध कर रहे हैं। चीनी कंपनी शाओमी ने तो प्रदेश भर के जितने भी स्टोर्स हैं इनमें तिरंगे के साथ में मेड इन इंडिया लिखने को कहा है। चीनी कंपनी जो शाओमी है उसमें मेड इन इंडिया को लिखने को कह दिया है। अब मेड इन इंडिया लिखने से ये थोड़ी ना हो जाता कि जितने भी आपकी सोर्सेस हैं, इनकम है वो इंडिया में ही रहेगी। ठीक, तो आप लोग सावधान रहिए। कई कंपनियों का दावा है कि वो हम हम तो पहले से ही हैं इंडियन। देख लीजिए आप लोग, आपकी एक नज़र में बता रहा हूँ कि 80 करोड़ रुपए एक महीने में लखनऊ का कारोबार होता है। लगभग 1000 करोड़ प्रदेश में हर महीने का व्यापार करके ले जाते हैं लोग, और 700 से अधिक लगभग इनकी शहर में दुकानें हैं। कंपनियों को लिखा था पत्र। अब देख लीजिए ये भी चालाकी दिखाना स्टार्ट कर दिए हैं चीनी। अब देख लेते हैं जो परीक्षा निरस्त करने के लिए याचिका खारिज की गई है लखनऊ विश्वविद्यालय में। लखनऊ विश्वविद्यालय की 7 जुलाई से प्रस्तावित वार्षिक परीक्षाओं को रद्द करने के व छात्रों को मास प्रमोशन देने के लिए हाईकोर्ट ने छात्रों की ओर से दायर याचिका खारिज कर दी है। न्यायमूर्ति सौरभ लावनिया की एक एकल पीठ ने जो याचिका खारिज करते हुए कहा है कि छात्र प्रत्यावेदन के जरिए सभी समस्या लखनऊ विश्वविद्यालय प्रशासन के समक्ष रखें और विश्वविद्यालय प्रशासन ही इस पर निर्णय लेगा। जैसा कि विश्वविद्यालय प्रशासन इस पर निर्णय लेगा और इसमें कोर्ट कुछ नहीं करेगा, उसने साफ साफ कह दिया है। अब देखते हैं, बता दें कि लखनऊ विश्वविद्यालय में 19 जून के नोटिस व तेईस जून को नोटिस की परीक्षा कार्यक्रम को चुनौती देते हुए जतिन कटियार व 22 अन्य छात्रों ने कोर्ट में याचिका दायर की थी, जिस पर शुक्रवार को सुनवाई की गई थी। एलयू के अधिवक्ता सवित्र वर्धन ने सिंह ने कहा कि वकालतनामे में मात्र एक छात्र का हस्ताक्षर है, जबकि याची तेईस हैं। साथ ही यह भी कहा गया है कि ना तो याचिक याचिका ने में उन उचित पक्षकार बनाए गए और ना ही उन शासनादेशों को चुनौती दी गई है जिन्हें आधार बनाकर विश्वविद्यालय स्कीम जारी की है। सभी तथ्यों पर गैर गौर करते हुए बाद में न्यायालय ने याचिका को खारिज कर दिया है। अब एलयू की परीक्षा पर बैठक आज। दोस्तों, एलयू की परीक्षा पर आज बैठक होगी। विश्वविद्यालय जो प्रशासन है वह आज बैठक करेगा, देख लीजिए। साथ ही साथ लखनऊ विश्वविद्यालय प्रशासन को संबद्ध कॉलेजों के साथ परीक्षा को लेकर बैठक करेगा। इसमें परीक्षा संपन्न कराने के साथ साथ बचे हुए कोर्स पंद्रह दिन में किस तरह पूरा किया जाएगा वो भी इस पर चर्चा होगी, इस पर चर्चा की जाएगी। हालांकि पहले से ही परीक्षा पर विरोध चल रहा है। लखनऊ विश्वविद्यालय डिग्री कॉलेज एक जुलाई से खुल रहे हैं और जुलाई से परीक्षा कार्यक्रम भी घोषित कर रहा है। दोस्तों, लखनऊ विश्वविद्यालय जुलाई से परीक्षा कार्यक्रम भी घोषित कर रहा है और आपके जो कॉलेज हैं वो एक जुलाई से खुल रहे हैं। बैठक में परीक्षा को लेकर कॉलेजों की तैयारी समीक्षा की जा रही है। कॉलेजों के शिक्षकों को मिलने वाले वेतन व न्यूनतम वेतन समेत तमाम इस जब आज बैठक होगी तो तमाम मुद्दे इस पर भी शामिल होंगे। बैठक में कुलपति, कुलसचिव, परीक्षा नियंत्रक व एलयू के अन्य अधिकारी समेत कॉलेज के प्रधानाचार्य भी मौजूद रहेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ।